तो जैसा मैंने प्रॉमिस किया था वो मज़ेदार, चटपटा, दिलचस्प, धमाकेदार, शानदार सा एपिसोड लेकर आ गया हूँ। अब एपिसोड क्यों मज़ेदार कह रहा हूँ मैं, क्योंकि यार इसमें इस एक अकेले एपिसोड में कितनी सारी चीज़ें एक साथ होंगी वो आपको भी समझ में आएगा, मज़ा भी आएगा, हंसी भी आएगी, माथा भी पीटेंगे, अबे यार ये क्या आइटम है, ऐसा भी कह सकते हैं। या हो सकता है इसी तरह के कमेंट आप करेंगे तो नीचे आप जब करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि और लोग भी क्या कमेंट कर रहे हैं। तो अब नाम बताने की ज़रूरत तो है नहीं, अगर आप ये एपिसोड देख रहे हैं तो आप मेरा नाम समझ जान ही रहे होंगे। Jan Gan Man Reacts आप देख रहे हैं। पिछले दिनों मैंने एक एपिसोड बनाया था कि भाई जनगम Jan Gan Man Reacts का नाम इस्तेमाल करके कोई दूसरे यूट्यूबर को उसके कमेंट पे जाके कमेंट कर रहा है। मैंने तब कहा था सर मुझे किसी की साजिश है या शरारत है, मुझे समझ में नहीं आया, मैंने यही लाइन होगी मेरे एपिसोड की। अब मुझे समझ में आ गया सच में, बिल्कुल। हुआ क्या, आ, मैं जिस आईडी से मेरे नाम को बदनाम किया गया उस आईडी को मैं लगातार फॉलो कर रहा हूँ, ठीक है जी। अच्छा, वो आदमी ऐसा बेवकूफ़ हर दूसरे दिन तीसरे दिन में अपनी आईडी चेंज कर ले रहा है, लेकिन हैंडल तो सेम है ना, हैंडल एकदम सेम है। अब नाम क्या क्या हो रहा है, पहले था Jan Gan Man Reacts, ठीक है जी, फिर हुआ दीपक is great, मैंने आपको पिछली बार भी बताया था, फिर हुआ टेक्निकल आशू, और अब हो गया टीम अहमद खान। आ, टीम अहमद खान, भाई साहब मैं ये वाला एपिसोड जो मैं आपको जो मैं अभी आपको कोट करने वाला हूँ, ये मैं टीम अहमद खान को भेजने वाला हूँ कि कैसे उनके नाम का दुरुपयोग किया गया, ठीक उस तरह जैसे मेरे नाम का दुरुपयोग किया जा रहा था। कैसे, तो चलिए, एक एक यूट्यूबर है रवि सी करके, है ना, आप में से बहुत लोगों ने देखा होगा। तो भाई मैंने पिछली बार उन्हें क्लीन चिट दे दी थी कि रवि सी की गलती क्या है यार, कोई मेरे नाम इस्तेमाल करके दोनों को भिड़ाने की कोशिश कर रहा है। यार इस बार लग रहा है कि कहानी कुछ और है। क्यों? अभी कल एक एपिसोड उन्होंने अपने उस पर किया और एपिसोड करके वो इसी टीम अहमद खान का नाम गिना रहे हैं कि टीम अहमद खान ने उनसे कहा कि बहुत अच्छा एपिसोड बनाते हो, क्या क्या गदा ढा रखा है, वगैरह कर रखा है, वगैरह कर रखा है, तबाही ला दी, गदर ला दिया, क्या क्या क्या। और टीम अहमद खान के हवाले से वो अपने लिए कह रहे हैं, ठीक है जी। अच्छा, लाइव में आके कोई कह जाए तो अलग बात होती है, लेकिन उन्होंने बाकायदा एक एपिसोड बनाया, वो एपिसोड मैंने डाउनलोड कर लिया है और वो टीम अहमद खान को मैं भेजने वाला हूँ। टीम अहमद आ, तो ठीक है जी। तो उसके अंदर वो कहते हैं कि टीम अहमद खान लाइव आई उनके पास और वो उनसे कहती है कि बहुत ही शानदार एपिसोड है, बाप को लेके क्या धमाल मचा दिया, और उसके बेस पे दावा किया जा रहा है कि हर बाप का अपडेट उनके पास आएगा। तो भैया आप दिखा दो बाप का अपडेट, बाप का अपडेट दिखाने में कोई गलत नहीं है, लेकिन कुछ तो ऑफिशियल हो। क्या फर्जी ऑफिशियल आईडी बना के आप फर्जी अपडेट डालोगे? मतलब मैं अब तक मैं मान रहा था कि शायद वो भी किसी शरारत का शिकार होगा, लेकिन यार अब लग नहीं रहा मुझे ऐसा, ठीक है। तो अब मुझे लग रहा है कि जो चैनल बंद हो रहे हैं उनके पीछे हम लोग कह रहे थे कोई ना कोई है, वो कौन है ये मुझे समझ में नहीं आ रहा था। तो मुझे लग रहा है कि इस इस चैप्टर के बाद में, इस एपिसोड के बाद मुझे क्लियर हो गया कि वो कौन आदमी है जो जनगणमन देओल बंद करा रहा है, जो जनगणमन deols की कंप्लेंट कर रहा है, लगातार कर रहा है। तो वो मुझे अब समझ में आ गया। कंप्लेंट हमारे चैनल की भी हुई, इसको भी बंद कराने की साजिश हुई, पर शायद यूट्यूब ने शायद देखा होगा सब्सक्राइबर अच्छे खासे हैं इसलिए बंद नहीं किया, डीमोनेटाइज किया। तो वो कौन है इसकी समझ आप समझिए, ठीक है जी। चलिए दो कंडीशन यहाँ से मान लेते हैं। पहली कंडीशन कि रवि सी जो है वो उसको पता है कि कुछ गड़बड़ है ईमेल आईडी में, और दूसरा है कि नहीं पता है। तो पहले हम बात करते हैं अगर उसे नहीं पता है तो यार ये कौन से ज़माने में रह रहा है। जब मैंने, मेरे पास मैसेज आया कि कोई मेरा नाम बदनाम कर रहा है, तो मैंने जाके क्रॉस चेक किया, मैंने उसकी ईमेल आईडी निकाली और उस ईमेल आईडी को मैंने लगातार फॉलो किया, ठीक है। और मैंने कहा कि मैं यार अभी मुझे शक है लेकिन मैं पक्का नहीं कह सकता, इसलिए मैं किसी पे आरोप नहीं लगाऊंगा, राइट। मैंने यही कहा था आपने, आपको एपिसोड में याद होगा। तो जब मैं ऐसा कर सकता हूँ तो अगर वो जनगणमन रिएक्ट्स के ऊपर रिएक्ट कर रहा है या वो टीम अहमद खान के ऊपर रिएक्ट कर रहा है, तो क्या वो क्रॉस चेक करने की हालत नहीं है? या बाकी सारी खबरों की तरह इस खबर को भी बिना क्रॉस चेक करे आगे पेल दिया जा रहा है? यार सो फजीहत यार, इतनी फजीहत कोई कराता है अपनी यार, कोई अपनी इतनी फजीहत कराता है क्या? ठीक है, तो भाई इसीलिए मैं रवि सी कह रहा हूँ बार बार, सी कैपिटल में। तो रवि सी का जो दूसरा है, चलिए उसे पता है कि वो टीम, जो टीम अहमद खान है ये फर्जी है, और ये अगर पता है तो 99% चांस है कि ये आईडी भी उनकी खुद की बनाई हुई है। अगर ये आईडी खुद बनाई है और उनको पता है तो यार इससे बड़ी बेवकूफ़ी कौन होगी। भाषा देखिए उस कमेंट की जो मैं दिखा रहा हूँ यार, टीम अहमद खान आपके पास आके ये कमेंट करेंगे, ऐसे करेंगे, यार क्या मजाक है, क्या मजाक है, क्या मजाक है। <laughs> टीम अहमद खान आके कह रहे हैं कि तुमने गदर ढा दिया। अबे यार मुझे तो पता है क्या मतलब, मैं मैं इग्नोर मारता हूँ, मैं मैं लेकिन इस इस चीज़ को देख के मुझे गुस्सा है यार। कोई शख्स है जो मेरे नाम को बदनाम कर रहा है। एक होता है ना सांप साइड में बैठा है, हाथ जोड़ के चुपचाप निकल जाओ, तंग नहीं करने का है, राइट। लेकिन सांप अगर आपको डसने पे आ जाए ना तो फिर आप उसका पंजा पकड़ते हो कि भैया हमें ना काटे, राइट। उसको जंगल में छुड़वाते हो, आप उसको पकड़वा के कहीं डिब्बे में बंद करवाते हो, है ना, वन्य जीव वालों को बुलाते हो। लेकिन सांप का इलाज ज़रूरी हो जाता है। तो भैया ये जो सांप है जो काटने के लिए बेकरार है, जो जो मतलब इस हद तक गिर चुका है कि भाई मतलब फर्जी आईडी क्रिएट कर करके अपनी तारीफ़ें करवा रहा है, फर्जी आईडी क्रिएट कर करके अपनी बुराइयां करवा रहा है। यार इसके लिए मैं क्या कहूँ, आप लोग आप जाके देखिए। और मैंने आपसे तब भी कहा था कोई चैनल बंद करा ले, मैं पीछे हटने वाला नहीं हूँ। दो चैनल कल शिवरात्रि के मौके पर भगवान शिव का नाम लेके मैं कल उतार रहा हूँ। और सनी पाजी पे जो चैनल मैंने आपसे प्रॉमिस किया था वो गदर का एक साल पूरा होने पर मैं लेके आऊँगा, फिर लेके आऊँगा। जिसको बंद कराना है वो कराता रहे, जिसको कंप्लेंट करनी है वो करता रहे, मैं डरने वाला नहीं हूँ, नहीं हूँ, नहीं हूँ।
क्योंकि आप लोग मेरे साथ में, आप, मैंने पिछले एपिसोड के बाद मुझे इतने फ़ोन आए, इतने मैसेज आए, मैं आपका दिल से शुक्रिया करता हूँ। मुझे मालूम है सिर्फ आप लोगों का प्यार है जिसकी बूते मैं आगे बढ़ रहा हूँ, हिम्मत कर रहा हूँ और जिसकी बूते मैं नौकरी में नहीं जा रहा हूँ। पच्चीस साल न्यूज़ की नौकरी करने के बाद में कोई सोचेगा कि नाम बदल बदल के कंप्लेंट कर करके मेरे को डरा देगा, सॉरी, मैं डरने वाला नहीं हूँ, ठीक है जी।